तो आज की हमारी इस online class में हम बात कर रहे हैं अनूप जी के साथ Power BI के बारे में हमने इसे पहली class में हमने बात किती कि Power BI कैसे यूज होता है किस तरह से इसकी report बनती है किस तरह की dashboard बनती है क्या benefits है इसके online डेस्टॉप term कैसे है download कैसे करेंगे बागे सब चीज़ों पर हमने discuss क अब पावर भी आपने जब की download कर लिया है जब इसको install करके जब इसको open करेंगे तो पहला window कुछ इस तरह आएगा लेकिन इसमें क्या है कि आपको यहां पर sign in के लिए बोलेगा क्योंकि Power BI Microsoft की Power BI की जो ID है अगर आप बना रखी है तो फिर आपको sign up के लिए नहीं बोलेग बट जब होगा तो sign up के लिए बोलेगा है अब यहां पर आपके सामने खुली हुई है इसमें पर जान लिए कि यहां पर कुछ टुटोरियल्स है दिख रहा है आपको इसमार करने Microsoft दिखाया तुटोरियल्स है और भी और पे करेंगे तो पूरी वीडियो स्रीज आपको मिल जाएगे और बीए के तरफ से कुछ के लावा यह ब्लॉक्स है कि पावर भीए ब्लॉक्स है कि नया क्या आया है कुछ पूछना तो फोरम में जाका पूछ सकते हैं प लेकिन आपको यहां से इसको कैंसल कर दीजिए करने के बाद दूसरा विंदू यहां देखेजी आपका फिल्ड का है पिवर टेवल में लोग यूज करते हैं ना ना पिवर टेवल के उसी तरह से यहां पर सारे के सारे विजलाइशन है को तरह का यहां साथ को पिक करना है और किसी तरह का फिल्टर अपलाई करना है तो यह फिल्टर का श्रेक्शन आपका यह रहता है ठीक है उसके बाद इसको बोलते कैनमस एरिया यहां पर आपको दिख रहा है ना सर जैसे कोई डेटा आट कर देंगे डेटा ब्लाइंग हो जाएगा जो दिख रहा है अगरे कोई डेटा यहां पर कनेक्ट नहीं किया तो यह आपका ब्लाइंग हो जाएगा उसके ऐसे एकशल में शीट्स होते हैं ऐसे यहां पर करते हैं जैसे करेंगे यहां पर आपको दिखाएगा आप यहां रहा होगा कर सकते हैं यहां आपको स्लेक्ट करना पड़ेगा कि कौन से शीट को लिंग करना है तो मैं क्लिक करके यहां डेटा प्रिव्यू में डेटा भी देख सकते हैं यहां प्रिव्यू में देखिये डेटा आ गया ओके अधर डेटा आ गया इस तरह से डिफेंट डिफेंट शीर्स को भी देख सकते हैं अब मुझे इसी को करना है तो मैं इसको चेक बोक्स पे क्लिक कर दिया एंद लोड पे क्लिक कर दिया क्लिक कर दिया क्लिक कर दिया एंद । अब यहां देखिए खड़ गया दो चीजें थी कर अब था दो चीजे करें दो चेस्ट पराइब है कर दो कर दो है आड दो कर अद तो अब जो है यहां पर देखिए तीन व्यू है पहला व्यू है आपका रिपोर्ट व्यू है जो सामने दिख रहा है उसके बाद दूसरा आता है आपका डेटा व्यू यहां पर जो आपके डेटा इंपोर्ट हुए है आपके डेटा व्यू करेंगे तो दोनों के बीच में डिलेशन क्रिएट करना पर आपके इसका इस डेटा निकाल ले यहां पर देखना रिपोर्ट देखना पड़ेगा तीन व्यू इसके अंदर है अब जैसे कि यहां विजलाइशन तो सबसे पहले मैं यहां से टेबल लेता हूं आपना डेटा रखना है तो कैसे रखें तो मुझे पीवट टेबल में रखते थे मुझी तरह से जैसे मुझे रखना है माली जब मन्त बाइच क्वांटिटी का टोटल चाहिए तो मैंने नेम उठाया और इसके अंदर ड्रॉप करतें तो यहां पर लिस्ट सब्सक्राइब को लेकर इसके अंदर छोड़ देना है यहां पर यहां आगया क्वांटिटी का सब्सक्राइब जैसे कि मैं कुछ और डाना चाहता हूं तो राम सिसके अंदर डाल सकता है जैसे मैट्रिक्स फॉर्मेट में चाहिए मुझे तो मैट्रिक्स फॉर्मेट में हो सकता है इसको टेवल फॉर्म में था मैंने इसको मैट्रिक्स फॉर्मेट में कर दिया इस तरह से मैट्रिक्स तो इस तरह से तो यहां से अपनी चूज़ का सकते हैं ले रहे हैं अमाल जो मुझे चाथ चाहिए मैं माल जिए कि मैं पॉड़क्ट बाइस टोटल कौांटिटी बार्चार्ट में रेखना आपको यहां बारचार्ट का जगह बनके आ जाएगा अब मुझे इस पर अपने प्रोड़क्ट को रखना है अपनी क्वांटिटी को रखना है अब अब इसकी कलर वगदा चेंज करना है इसके लिए यहां फॉर्मेट का टाइब होता है अपनी हिसाब से जो भी कलर करना चाहिए यह चाहिए यह बहुत आपके बेगनी क्लर चाहिए या मुझे यह यह चाहिए इस तरह के लिए यहां से चूच की जाएक और भी बहुत सारे चीज़े से डेटा लेवल एड करना है यहां पे डेटा लेवल और यूनिट करना है यह सब चीज़ें पर डिसकॉस करेंगे लेकि फिलाल बहुत समधार आव एक्स्प्लेइन करना हूं उसके बाद चाहिए इसको भी कर सकते हैं अपने हिसाब से जहां रखना रख सकते हैं अपने हिसाब से पिक्चर को आपने हिसाब से तो अभी क्या करें अनुप जी आगे बढ़ने के लिए अवेर्नेस किसी भी चीज़ को सीखने के लिए सब्सक्राइब करते हैं और किस तरीके से हम चार्स बगड़ा बनाते हैं एक एक से ज़्यादा चार्ट की फॉर्मेटिंग कैसे करते हैं जैस्ट ओबर्व्यू में आपको डेटल में नहीं पहाया है तो आप चार्स पे डिफेंट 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 चार्स को रखें और फिल्ड को रखें पीबट टेबल की तरह बिल्कूल और जस्ट्राइब करें जो है जो है विजलाइशन पार्ट को हम सुरू करेंगे ठीक है ठीक बाद डेटा कनेक्टिवीटी तो शुरुआत में अवेर्नेस बढ़ाईए कि अबदाएशन थावीटी तो शुरुआत में अवेर्नेस बड़ाईशन क्या है